हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ाने वाले हैं क्लास एट का हिंदी है, चैप्टर इक्कीस है, चिकित्सा का चक्कर। इस चैप्टर का आप लोग विस्तार पूर्वक से पढ़ लीजिएगा और इसका प्रश्न अभ्यास आपसे जो है बनता है तो बना लीजिएगा, नहीं तो इस वीडियो का जो है सहारा ले सकते हैं। इस वीडियो में जो भी प्रश्न अभ्यास है उसका जो है उत्तर हमने लिखा है इस वीडियो में, ठीक है, बताएंगे। तो वीडियो को जो है एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। उसके बाद आपने यदि एक से लेकर बीस तक आपने नहीं देखे हैं उस वीडियो को तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ से आपको मिल जाएगा, आप आसानी से वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। यहाँ पे जो है कुछ शब्दार्थ दिया गया है, ठीक है। चिकित्सा, इसका मतलब होता है उपचार, इलाज। बुलेटिन, इसका मतलब खबर, समाचार। वैलेट, वैलेट मीन्स विशेष सेवक। रिफ्रेशमेंट, इसका मतलब होता है, इसका शब्दार्थ होता है तरोताज़ा, छायावादी। और इसका जो भी है प्रश्नाभ्यास, जो शब्दार्थ है आप लोग पढ़ लीजिएगा। तो तो चलिए हम चलते हैं प्रश्नाभ्यास की तरफ, ठीक है। कर रहे पाठ से पलक रहे, लेखक को बीमार, लेखक को बीमार पढ़ने की इच्छा क्यों हुई? यहाँ आप भी सोच सकते हैं कोई बीमार पड़ना नहीं चाहता है, लेकिन लेखक को बीमार पड़ने की इच्छा क्यों हुई? तो चलिए इसका जो है उत्तर हम जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमने उत्तर लिखा है इसका। यहाँ कर है लेखक को बीमार पड़ने की इच्छा क्यों हुई, तो इसका उत्तर है लेखक कभी बीमार नहीं पड़ते थे, शरीर भी स्वस्थ दिखाई पड़ता था, लेकिन उनकी इच्छा थी कि मैं बीमार बीमार हूँ तो मज़ा आएगा, ठीक है। उसके बाद से लिखे हैं बिस्कुट खाने को मिलेगा। लेखक कहते हैं बिस्कुट खाने को मिलेगा। पत्नी अपने कोमल हाथ से सिर पर तेल मलेगी, मित्र आवेंगे, पूछेंगे कैसी आपकी अब तबीयत है, इससे इलाज कर, किससे इलाज करवा रहे हो, इसीलिए वे बीमार पड़ने की इच्छा करते थे। इसका उत्तर यही होगा। आगे बढ़ते हैं। दूसरा कह रहा है लेखक ने वैद्य और हकीम पर क्या क्या कहकर व्यंग किए, उनमें से सबसे तीखा व्यंग किस पर है उल्लेख कीजिए।
इसका उत्तर होगा, लेखक ने वैद्य और हकीम पर विभिन्न प्रकार के व्यंग किए हैं। वैद्य जी पर व्यंग करते हुए लिखे लेखक ने कहा है कि आयुर्वेदाचार्य आयुर्वेदाचार्य रसज्ञ रंजन कविराज कविराज पंडित सुखदेव शास्त्री जी को बुलाया गया तो वे अपना पोथी पतरा देखकर बोले और तथा ग्रह नक्षत्र और तिथि के विचार पर कुछ देर में, कुछ देर में जाने के लिए हाँ भरे। ठीक है, अब देखिए, अब उनका जो है लेखक का जो है व्यंग वैद्य जी और हकीम जी पर क्या कहते हैं। वैद्य जी पालकी पर चढ़कर आते हैं, यानी कि ये बात कौन कर रहा है, लेखक कर रहे हैं। वैद्य जी पालकी पर चढ़कर आते हैं, धोती गमछा और मैला कुचला जनेऊ धारण किए हुए थे, मानो अभी अभी कुश्ती लड़कर आए थे। अब चलिए हकीम जी के बारे में क्या कहते हैं। हकीम साहब पर व्यंग करते हुए लेखक उनके पह-, पहनावा और शान शौकत का वर्णन कर उन पर व्यंग कसा। तीसरा करे, अपने देश में चिकित्सा की कितनी पद्धतियाँ प्रचलित है, उनमें किन किन पद्धतियों से लेखक ने अपनी चिकित्सा करवाई है। तो ये रहा तीसरा का उत्तर। हमारे देश में निम्नलिखित पद्धतियाँ प्रचलित है: एलोपैथिक, आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक, जल चिकित्सा, प्राकृतिक चिकित्सा, दंत चिकित्सा, तंत्र मंत्र, तंत्र मंत्र चिकित्सा। ठीक है, यहाँ पे करेगा, ठीक है, चिकित्सा, ये इसका उत्तर है। पाँच नंबर का रहा है, किसने कहा, किससे कहा, ये आपको लिखना है। कौन में कह रहे हैं, मुझे आज सिनेमा जाना है, तुम अभी खा लो, खा लेते तो अच्छा होता। ठीक है, तो ये कौन कर रहा है, यहाँ पे पांचवा का उत्तर है, लेखक की पत्नी ने लेखक से कहा। लेखक किसने कहा, लेखक की पत्नी ने कहा लेखक से। इसके बाद से है, घबराने की कोई बात नहीं है, दवा पीजिए, दो खुराक पीते पीते आपका दर्द गायब हो जाएगा। तो किसने कहा, सरकारी डॉक्टर ने कहा। किससे कहा, लेखक से कहा। ग नंबर में आयु का प्रकोप है, यकृत में आयु घूमकर पित्ताशय में प्रवेश कर आंत्र में जा पहुंचा है।
आयुर्वेदिक डॉक्टर ने लेखक से कहा। किसने कहा? आयुर्वेदिक डॉक्टर ने किससे कहा? तो लेखक से कहा, ठीक है। घ नंबर में दो खुराक पीते पीते आपका दर्द वैसे ही गायब हो जाएगा जैसे हिंदुस्तान में सोना गायब हो रहा है। इस वाक्य का भाव स्पष्ट कीजिए। तो देखिए इसका उत्तर, जैसे हिंदुस्तान में धीरे धीरे सोना की कमी हो रही है, उसी प्रकार धीरे धीरे आपका पेट, आपके पेट का दर्द जो है जा रहा जा रहा है। इस दिन ऐसा होगा कि भारत में न सोना रहेगा और न आपके पेट में दर्द। यही जो है। और आगे देखते हैं, अब पूछ रहा है पाठ से आगे, तो आप लोग यदि बनता है तो बना लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहे। Thank you for watching my video.